नीचे कमेंट करके बताना कि लेट से अगर आपका बजट थर्टी थाउजेंड है तो आप बजट स्ट्रेच कर पाओगे या ईएमआई पे फ़ोन परचेस कर पाओगे। तो क्या हाल है मेरे भाइयों के, सब बढ़िया है ना? लास्ट वीडियो में थोड़ा सा नाराज़ हो गए, पूरी वीडियो आपने शायद देखी नहीं और कमेंट करने लग गए, तो उससे क्या होता है कि मेरा जो ओपिनियन था वो शायद कई लोगों को समझ नहीं आया या मुझे ठीक से समझाना नहीं आया। कोई बात नहीं, एक क्वेश्चन पिक करा है जिसके बारे में बात करके मैं आपको समझा दूंगा। उसके अलावा कुछ कमाल के इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस मैंने आपके यूट्यूब में से पिक करे हैं और उनके जवाब मैं आपको देने वाला हूँ। वीडियो एंड तक देख लेना because कुछ सवाल मेरे भी आपसे हैं जो मैं इस वीडियो में आपसे पूछने वाला हूँ। पहला सवाल देख लेते हैं। नो चेंजेस पूछ रहे हैं Vivo V twenty three E five G phone, इनको रिफर्बिश्ड मिल रहा है फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ में, क्या ये परचेज करना सही रहेगा? मेन प्रायोरिटी इनकी कैमरा है। Vivo V twenty three E camera कुछ खास परफॉर्म नहीं करता, तो अगर मेन प्रायोरिटी कैमरा है तो इस फ़ोन को आप इग्नोर करो। इन्होंने ये भी पूछा कि क्या नया फ़ोन कोई फिफ्टीन थाउजेंड में परचेज कर लूँ। मेरे अकॉर्डिंग आपको सितंबर तक सेल का वेट करना चाहिए because सितंबर में आपको सेल में काफ़ी अच्छे स्मार्टफोन्स पे काफ़ी अच्छा डिस्काउंट मिलेगा। एक ओपिनियन दे रहा हूँ, आप हो सकता है मेरी बात से अग्री करो या डिसअग्री करो। अगर आप में से किसी का बजट ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ से कम है तो आपके कुछ एस्पेक्ट्स होते हैं जिनके बेसिस पे आप स्मार्टफोन डिसाइड करते हो कि मुझे परचेस करना है। एक एस्पेक्ट होता है कि फ़ोन में कैमरा अच्छा हो। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ इस एस्पेक्ट को हटा दो। मेन प्रायोरिटी आपकी होनी चाहिए कि फ़ोन में स्टीरियो स्पीकर है नहीं है, अच्छी एमोलेड डिस्प्ले है, प्रोसेसर कौन सा है, यूज़र इंटरफेस कौन सा है। ये एस्पेक्ट्स रखोगे तो एक अच्छा स्मार्टफोन परचेस कर लोगे। कैमरा के पीछे भागोगे, बजट ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ से अगर कम है तो डिसअपॉइंट हो जाओगे, कोई गलत फ़ोन परचेस कर लोगे। Because मैं आपको कई बार कहता आया हूँ कि ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ के अंडर एज सच कोई अच्छा कैमरा फ़ोन नहीं है। आप बहुत सारे लोगों के अनबॉक्सिंग वीडियोस देखते हो, रिव्यू देखते हो, उसमें वो कह देते हैं कि ठीक ठाक परफॉर्म कर रहा है कैमरा, लेकिन ट्रस्ट मी कोई अच्छा कैमरा फ़ोन अगर होता तो मैं आपको खुद ही रिकमेंड कर देता। अब ठीक ठाक कैमरा तो आपको सभी फ़ोन्स में ऑलमोस्ट मिल जाएगा। तो मेन जो मैंने आपको चार से पांच एस्पेक्ट बताए हैं उनको ध्यान रखा करो फ़ोन परचेस करने से पहले। एंड मेरे अकॉर्डिंग आपको सेल में मोटो जी एटी टू परचेस करना चाहिए, जो स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव के साथ एमोलेड डिस्प्ले है, हाई रिफ्रेश रेट है, तो वो फ़ोन आपके लिए अच्छा रहेगा। ये अगला सवाल पता नहीं कहाँ से आ गया। सागर भाई कह रहे हैं मेरे को Oppo Reno six twenty six thousand rupees का मिल रहा है, परचेस करूं या फिर नहीं? सागर भाई क्यों मैं आपको रिकमेंड करूं छब्बीस हज़ार में ओप्पो रेनो सिक्स? कुछ लोगों ने ओप्पो रेनो एट परचेस करा है जिनका लेटेस्ट फ़ोन है और वो उसी से दुखी हो चुके हैं। यूज़र इंटरफेस में दुनिया जहान के बग्स हैं, इवन छोटा सा टास्क जैसे मल्टीटास्किंग करते हैं वो करते टाइम फ़ोन लैग होता है। तो यार ये उल्टे सीधे यूज़र इंटरफेस के साथ फ़ोन्स परचेस करने की ज़रूरत है नहीं। ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का बजट है तो या तो बजट को थोड़ा स्ट्रेच करो और मोटो Edge 40 परचेस कर लो, because अच्छे प्रोसेसर के साथ आपको मोटो Edge 40 में अच्छा सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस भी मिल जाएगा, कोई फालतू के लैग वगैरह नहीं है इसमें एंड काफ़ी प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी के साथ वैसे ही आता है। मोटो Edge 40 का कैमरा कुछ खास परफॉर्म नहीं करता, तो ऐसे में आप वीवो V27 भी कंसिडर कर सकते हो। उसमें आपको यूज़र इंटरफेस में थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, but overall camera Vivo V27 का बेटर है। वैसे आपको मोटो Edge 30 फ्यूजन का ये कलर कैसा लग रहा है बताना नीचे कमेंट्स में, और क्या इसको कंपेयर करना चाहिए मोटो Edge 40 से, क्योंकि सिक्स सेवन थाउजेंड रुपीज़ का ही डिफरेंस है दोनों फोन्स के प्राइस में। और मैं सैमसंग S23 से अपनी सिम कार्ड रिमूव करके मोटो Edge 30 फ्यूजन कुछ दिनों से यूज़ कर रहा हूँ। हमजा भाई ने सवाल नहीं पूछा, इन्होंने बेसिकली एक रिक्वेस्ट करी है कि Samsung S21 fe का कैमरा मैं कंपेयर करूँ मोटो Edge 40 के साथ। मुझे नहीं लगता कि मुझे ये कंपैरिजन वीडियो करनी चाहिए। एक, मुझे पता है Samsung S21 fe का कैमरा काफ़ी ज़्यादा बेटर परफॉर्म करेगा और मुझे फिर उल्टे सीधे कमेंट्स आएंगे कि सैमसंग ने वीडियो स्पॉन्सर करी है, फालतू में तारीफ़ करते हो। मेरे को वो सब ना पचड़े में पड़ना नहीं है। मोटो Edge 40 का कैमरा काफ़ी एवरेज है, Samsung S21 fe का कैमरा अंडर 30,000 रुपीज़ मैं बेस्ट कह सकता हूँ, काफ़ी कंसिस्टेंट कैमरा है। लेकिन ये Samsung S21 fe में कुछ दिक्कतें भी हैं। इनफैक्ट जो नेक्स्ट सवाल है वो मेरी Samsung S21 fe की वीडियो पे आया था। महेश भाई पूछ रहे थे कि क्या कोई ओवर हीटिंग इश्यूज हैं Samsung S21 fe में। मैं आपको बड़ा क्लियरली बोलूँगा, अगर आप ज़्यादा देर गेमिंग करते हो तो येस, ये फ़ोन काफ़ी हीट हो जाता है और ऐसे में फ्रेम ड्रॉप्स भी होते हैं। ये पॉइंट मैंने लास्ट वीडियो में भी क्लियरली मेंशन करा था, बट आप में से कुछ भाइयों ने वीडियो पूरी एंड तक देखी नहीं लास्ट वाली, और फिर मेरे को नेगेटिव कमेंट्स आ रहे थे। सिर्फ इतना ही नहीं, एक चीज़ मैं मेंशन करना भूल गया था, हाँ वहाँ पे मेरी गलती है कि अगर आप गेमिंग लेट से नहीं भी करते हो, ज़्यादा देर मोबाइल डेटा पे आप आउटडोर में हो, काफ़ी देर गूगल मैप्स यूज़ करते हो, तो नेविगेशन यूज़ करते टाइम भी फ़ोन काफ़ी ज़्यादा हीट हो जाता है और जब बहुत ज़्यादा हीट होता है तब थोड़े बहुत आप लैग नोटिस करोगे। लेकिन मैं आपको एक बात बताता हूँ, ये फ़ोन मैंने अपने फादर के लिए परचेस किया है। अगर किसी पर्सन को सिर्फ यूट्यूब वीडियोस देखनी है, व्हाट्सएप यूज़ करना है, थोड़ा बहुत सोशल मीडिया फेसबुक वगैरह यूज़ करना है और कॉल्स रिकॉर्ड करनी है, अच्छा कैमरा फ़ोन चाहिए, तो इस फ़ोन में क्या कमी है आप मुझे बताओ। तो महेश भाई, अगर आपका यूजेज कुछ इस तरह का है तो कंसिडर कर लेना, अदरवाइज आप इस फ़ोन को इग्नोर कर देना। गौरव पांडे कह रहे हैं आईकू 9T पे मेरा क्या व्यू है, क्या ये फ़ोन अभी परचेज करना चाहिए? गौरव भाई थोड़ा सा वेट करो, सितंबर में अमेजोन पे भी सेल आएगी जब फ्लिपकार्ट बिग बिलियन डेज आपको देखने को मिलेंगे, तो अमेजोन की सेल में आईकू 9T काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेड है कि इसका प्राइस ड्रॉप होने वाला है एंड फाइव से सेवन थाउजेंड रुपीज़ इस फ़ोन का प्राइस ड्रॉप एक्सपेक्टेड है। तो आईकू 9T अगर परचेस करना है तो सेल में परचेस कर लेना, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। बाकी मैं आपको एक बात बताऊं, अगर आपकी जगह मैं होता तो वन प्लस इलेवन are में कंसिडर करता, because cell में वन प्लस इलेवन are का भी तीन से चार हज़ार रुपये प्राइस ड्रॉप हो जाएगा। यूज़र इंटरफेस आपको वन प्लस इलेवन are में थोड़ा सा बेटर मिलेगा। अब ये जो सवाल मैं ले रहा हूँ, इन्होंने अपना यूजेज काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन करा है, जो काफ़ी अच्छी बात है, तो इनको मैं ईजिली फ़ोन रेकमेंड कर पाऊंगा। और अगर आप में से भी किसी का यूजेज कुछ इस तरह का है तो वीडियो ज़रा ध्यान से सुन लेना, जो मैं जवाब दूंगा समझ लेना।
रावत भाई कह रहे हैं इनका बजट थर्टी थाउजेंड रुपीज़ है। इन्होंने दो चीज़ें मेंशन करी हैं, एक इनको यूट्यूब पे वीडियोस अपलोड करनी है, दूसरा इनको एडिटिंग भी फ़ोन में करनी है। अब थर्टी थाउजेंड रुपीज़ का बजट है, मैं चाहता तो इनको Samsung S twenty one F E recommend कर देता because इस फ़ोन का कैमरा काफ़ी अच्छा है, लेकिन मैं ये फ़ोन बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा। यूट्यूब वीडियोस जब रिकॉर्ड करोगे तो वीडियोस रिकॉर्ड करते टाइम फ़ोन ज़्यादा हीट हो जाएगा, तो ऐसे में इस फ़ोन को इग्नोर करते हैं। रावत भाई आपको सितंबर तक का वेट करना ही पड़ेगा because और कोई फ़ोन अगर अभी परचेस कर लोगे तो ट्रस्ट में आपके थर्टी थाउजेंड रुपीज़ कहीं ना कहीं तक वेस्ट हो जाएंगे। आपका यूजेज ही कुछ ऐसा है, आपको सिर्फ कंसिडर करना है कोई ना कोई आईफोन, या तो आईफोन 12 का लेट सी सेल में प्राइस कितना ड्रॉप होता है, और आपको थोड़ा बहुत अपना बजट भी स्ट्रेच करना पड़ेगा क्योंकि मैं आपको आईफोन 12 का सिक्सटी फोर जीबी मॉडल तो रिकमेंड नहीं करूंगा, आपका यूजेज ही ऐसा है, आपको एटलीस्ट one twenty eight GB model पे जाना पड़ेगा। और ऐसे में आईफोन 12 लेना सही रहेगा या थोड़ा बजट बढ़ा के लेट से अगर छः से सात हज़ार रुपये का डिफरेंस हुआ तो आईफोन 13 का प्राइस ड्रॉप काफ़ी हद तक एक्सपेक्टेड है कि फोर्टी थ्री थाउजेंड के अराउंड मिलेगा एंड आईफोन 13 लेना काफ़ी ज़्यादा बेटर ऑप्शन बन जाएगा एज कंपेयर टू आईफोन 12। मैं समझ सकता हूँ रावत भाई आपका बजट थोड़ा सा थर्टी थाउजेंड तक का ही है, अगर बजट बिल्कुल भी स्ट्रेच नहीं कर सकते होगे तो स्टोरेज में कॉम्प्रोमाइज़ करना और सिक्सटी फोर जीबी आईफोन 12 ले लेना। स्टिल अगर आपको एंड्रॉयड फ़ोन ही परचेस करना है तो मैं आपको सिर्फ वन प्लस इलेवन are recommend करूँगा। कैमरा क्वालिटी कोई बहुत कमाल की तो नहीं है, ठीक ठाक वीडियोस आप रिकॉर्ड कर लोगे, लेकिन उसमें आपको बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा मिल जाएगा एंड वीडियोस एडिट करते टाइम फ़ोन हीट नहीं होता है, तो इस बेसिस पे आपको वन प्लस इलेवन आर लेना चाहिए। सूरज भाई का सवाल काफ़ी इंटरेस्टिंग है। चालीस हज़ार रुपये भाई का बजट है, इनको चाहिए गुड कैमरा, गुड प्रोसेसर और फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी। तो वन प्लस इलेवन आर एक ऑप्शन है, लेकिन उसका कैमरा कुछ खास परफॉर्म नहीं करता, मतलब फ्रंट कैमरा तो काफ़ी डिसअपॉइंटिंग है, रियर कैमरा ठीक ठाक है। तो रियर कैमरा से अगर ज़्यादा यूजेज है तो वन प्लस इलेवन आर आप कंसिडर कर सकते हो। सेल तक का वेट करोगे तो थर्टी सिक्स थाउजेंड के अराउंड आपको मिल जाएगा। लेकिन मेरा दिल वैसे ये कहता है कि आपको आईफोन 13 परचेज़ करना चाहिए। ये पाँच हज़ार एम एच की बैटरी उसमें आपको नहीं मिलेगी, लेकिन आईफोन 13 का बैटरी बैकअप बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। सिक्सटी हर्ट्ज़ की डिस्प्ले मिलती है, एक रीज़न ये भी है, एंड चिपसेट भी काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज्ड है, ज़्यादा बैटरी कंज्यूम नहीं करता है। तो मैं तो आपको आईफोन 13 रिकमेंड करना चाहता हूँ, बट मैं समझ रहा हूँ आपको एंड्रॉयड फ़ोन चाहिए। बट सूरज भाई अगर मैं आपको भाइयों की तरह एक सजेशन दूँ ना, तो एंड्रॉयड फ़ोन पे अगर जाना है, फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ तक का बजट है, तो चाहे ई एम आई पे परचेस कर लेना, बट Samsung S twenty three सितंबर में सेल में फिफ्टी थाउजेंड के अराउंड मिलेगा। I understand उसमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी नहीं है, लेकिन अगर मेरे कहने पे आप वो फ़ोन परचेस कर लोगे ना तो ज़िंदगी भर खुश रहोगे। बहुत ही कमाल का फ़ोन है, बैटरी बहुत जल्दी ड्रेन नहीं होती है, बैटरी कैपेसिटी कम है बट बैकअप वो ठीक ठाक दे देता है। लेकिन उस फ़ोन में जो कैमरा है और जो उस फ़ोन की डे टू डे लाइफ में परफॉर्मेंस है वो मैं किसी और फ़ोन से कंपेयर नहीं कर सकता इस प्राइस सेगमेंट के।
उम्मीद करता हूँ आज का कंटेंट इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। नीचे कमेंट करके बताना कि लेट से अगर आपका बजट थर्टी थाउजेंड है तो आप बजट स्ट्रेच कर पाओगे या ईएमआई पे फ़ोन परचेस कर पाओगे। 40,000 का है और मैं कोई 50,000 में कमाल का फ़ोन बताऊं तो वो बताना सही रहता है या फिर नहीं, ये थोड़ा सा बता देना, because future में वीडियोस उसी के अकॉर्डिंग बनाऊंगा। चैनल को सब्सक्राइब करके भाई को सपोर्ट कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then you guys have a great day.